नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में इलेक्ट्रिकल की और कुछ इंपॉर्टेंट OBJECTIVE QUESTIONS के बारे में डिटेल में डिस्कशन करेंगे। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो देखो आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो देखो आज का पहला क्वेश्चन है फिगर रिप्रेजेंट। देखो ये जो फिगर है, इस फिगर एक एनपीएन ट्रांजिस्टर का है या एक पीएनपी ट्रांजिस्टर का है या जेनर डायोड का है या पावर डायोड का है। तो इसका आंसर होगा ये जो फिगर है ये हमारा एक एनपीएन ट्रांजिस्टर का है। Option number one is the correct answer. तो देखो इस फिगर को देखकर हमें कैसे मालूम होगा कि ये एक एनपीएन ट्रांजिस्टर है या पीएनपी ट्रांजिस्टर है। तो इसको समझने के लिए पहले हमें ये जो एरो मार्क है इसको, इसका डायरेक्शन हमें दिखना होगा। देखो ये होता है एमिटर, ये होता है बेस और ये होता है कलेक्टर। जब किसी भी ट्रांजिस्टर का जो एरो मार्क होता है वो अगर एमिटर की तरफ होता है तो उस ट्रांजिस्टर को हम क्या कहते हैं, एनपीएन ट्रांजिस्टर कहते हैं। और अगर इस एरो मार्क बेस की तरफ होगा, उसका जस्ट रिवर्स होगा, इस कुछ इस डायरेक्शन में होगा। ये वाला फिगर देखो, इसमें जो एरो मार्क है उसका रिवर्स में है, बेस की तरफ होता है। इसको हम क्या कहते हैं, पीएनपी ट्रांजिस्टर कहते हैं। तो ये इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, option number one is the correct answer, क्योंकि इसका एरो मार्क एमिटर की तरफ है। Then देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, फिगर रिप्रेजेंट। देखो ये जो फिगर है ये किसका, कौन सी जो फिगर है, ये हमारा ईसाकी डायोड का फिगर है या ट्रायक का है या बाराक्टर का है या गॉन डायोड का है। तो इसका आंसर होगा ये जो फिगर है ये हमारा एक वेरिएबल कैपेसिटर डायोड या बाराक्टर का है। तो option number three is the correct answer. इसको भी हम रिवर्स बायस्ड में ही कनेक्शन करते हैं, मीन्स पॉजिटिव को नेगेटिव के साथ और नेगेटिव को पॉजिटिव के साथ कनेक्शन करते हैं। तो option number three is the correct answer. Then देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है which winding on DC generator is preferred for generating large current. देखो इनमें से कौन सा टाइप ऑफ वाइंडिंग को जब हमें लार्ज करंट जरूरत होता है उस कंडीशन में हम इनमें से कौन सा टाइप ऑफ वाइंडिंग को यूज करेंगे। तो इसका आंसर होगा देखो एक होता है लैप वाइंडिंग और दूसरा होता है वेव वाइंडिंग। तो जो लैप वाइंडिंग होता है उसको हम कहाँ पर यूज करते हैं, low voltage high current, very very important. Lap winding को लो वोल्टेज हाई करंट के लिए और वेव वाइंडिंग को हाई वोल्टेज लो करंट के लिए यूज किया जाता है। तो क्वेश्चन में क्या है, large current means high current, तो हाई करंट ये होता है, तो हाई करंट के लिए हम लैप वाइंडिंग को यूज करते हैं। तो option number one is the correct answer. Then देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following will not change when input frequency change. देखो जब इनपुट फ्रीक्वेंसी चेंज होता है तब इनमें से किसका वैल्यू चेंज नहीं होता है। बैंडविड्थ का वैल्यू चेंज नहीं होता है, या रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी का वैल्यू चेंज नहीं होता है, या क्यू फैक्टर का वैल्यू चेंज नहीं होता है, या ऑल ऑफ the above किसी का वैल्यू चेंज नहीं होता है। तो इसका आंसर होगा जब इनपुट फ्रीक्वेंसी का वैल्यू चेंज होता है तब all of the above means bandwidth का वैल्यू भी चेंज नहीं होगा, रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी का वैल्यू भी चेंज नहीं होगा और क्यू फैक्टर का वैल्यू भी चेंज नहीं होगा, नहीं होगा। तो option number four is the correct answer, क्योंकि जो बैंडविड्थ होता है उसका फॉर्मूला देखो, बैंडविड्थ is equal to क्या है, रेजिस्टेंस डिवाइड बाय इंडक्टेंस। तो इसमें फ्रीक्वेंसी नहीं है, अगर फ्रीक्वेंसी इस फॉर्मूला, फॉर्मूला में होता तो फ्रीक्वेंसी चेंज होने से बैंडविड्थ चेंज होता, लेकिन फ्रीक्वेंसी में ये बैंडविड्थ में कोई भी फ्रीक्वेंसी नहीं है, तो इसीलिए ये बैंडविड्थ चेंज नहीं होगा। उसके बाद रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी देखो, ये जो फॉर्मूला है ये हमारा रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी का फॉर्मूला है। Resonant frequency is equal to one divide by two pi into inductance into capacitance का रूट ओवर। तो इधर भी फ्रीक्वेंसी नहीं है, तो इसीलिए रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी भी नहीं चेंज होगा इनपुट फ्रीक्वेंसी चेंज होने से। उसके बाद क्यू फैक्टर देखो, देखो ये जो क्यू फैक्टर है ये भी देखो one by R L by C का रूट ओवर, तो इधर भी फ्रीक्वेंसी नहीं है, तो इसीलिए जब इनपुट फ्रीक्वेंसी चेंज होता है तब बैंडविड्थ का वैल्यू भी चेंज नहीं होगा, रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी की वैल्यू भी चेंज नहीं होगा और क्यू फैक्टर का वैल्यू भी चेंज नहीं होगा। तो option number four is the correct answer, all of the above. Then देखो next question, next question, the active material on positive and negative plate of a fully charge lead acid battery. देखो एक लीड एसिड बैटरी में जब फुल चार्ज कंडीशन में होता है तब उसका पॉजिटिव प्लेट और नेगेटिव प्लेट में क्या होता है, कौन कौन पॉजिटिव प्लेट में क्या रहता है और नेगेटिव प्लेट क्या रहता है। दोनों पॉजिटिव प्लेट प्योर लीड रहता है और नेगेटिव प्लेट लीड ऑक्साइड रहता है, या positive plate lead peroxide negative lead sulphate होगा, या positive lead peroxide negative pure lead होगा, या positive lead sulphate negative lead oxide होगा। तो इसका आंसर होगा जब एक lead acid battery fully charge condition में रहता है तब उसका पॉजिटिव प्लेट रहता है लीड पेरोक्साइड, जिसको शॉर्ट में कहते हैं पी बी ओ टू, ये होता है पॉजिटिव, और नेगेटिव प्लेट रहता है प्योर लीड मीन्स सिर्फ पीबी, ये होता है option number three the correct answer. देखो ये होता है lead peroxide means P B O two, P B O two और ये pure lead means P B, ये होता है फुल लोड कंडीशन में। तो ऑप्शन नंबर थ्री होगा इसका करेक्ट आंसर। Then देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है which method can be used for absolute measurement of resistance. इनमें जब हमें एक्यूरेट मीन्स एब्सोल्यूट मेजरमेंट करना होता है रेजिस्टेंस का, तो हम इनमें से कौन सा मेथड को यूज करेंगे, ओम्स लॉ को या व्हीटस्टोन ब्रिज मेथड को या केल्विन्स मेथड को या नॉन मीन्स किसी को भी नहीं। तो इसका आंसर होगा जब हमें एब्सोल्युटली मेजरमेंट करना होता है रेजिस्टेंस की वैल्यू को तब हमें व्हीटस्टोन ब्रिज मेथड का यूज किया जाता है। Option number two is the correct answer. क्योंकि देखो ये जो फिगर है ये हमारा व्हीटस्टोन ब्रिज का फिगर है। जब ये टोटली बैलेंस्ड होता है, ये जो गैल्वानोमीटर है ये इसका काम क्या है, जितना भी कम करंट हो सके मिनिमम करंट को भी ये क्या करता है ना डिटेक्ट करता है। अगर ये बैलेंस कंडीशन में होगा, ये जो ब्रिज है अगर ये बैलेंस कंडीशन में होगा तो ये गैल्वानोमीटर कोई भी डिफ्लेक्ट नहीं करेगा। अगर इम्बैलेंस होगा तो ये जितना भी कम करंट होगा, as, as minimum as means कितना भी कम हो लेकिन ये डिटेक्ट कर पाएगा। तो इसीलिए ये बैलेंस कंडीशन में रहता है, तो इसलिए इसी मेथड से हम क्या करते हैं ना एब्सोल्यूट मेजरमेंट जो रेजिस्टेंस होता है उसका एक्यूरेट मेजरमेंट हम कर पा-, कर पाते हैं। तो इसीलिए option number two is the correct answer.
देन देखो next question, which of the following is और are valid in binary system. देखो जो बाइनरी सिस्टम होता है जिसमें जीरो रहता है और वन ही रहता है, दो ही नंबर रहता है। जीरो को हम लो वैल्यू कहते हैं और वन को हाई वैल्यू कहते हैं। तो इसको हम क्या, क्या कहते हैं, बाइनरी सिस्टम। जीरो और वन को बाइनरी सिस्टम कहते हैं। तो ये जो बाइनरी सिस्टम होता है इनमें zero into one equal to zero होगा, one into one equal to one होगा, one plus one equal to one होगा। तो ये चारों के चार करेक्ट है या वैलिड है या इनवैलिड है? तो इसका आंसर होगा option number four, all are, all are correct. Means zero, अगर बाइनरी सिस्टम में जीरो इंटू वन होता है वो जीरो होता है, अगर zero in sorry one into one होता है वो भी वन होता है, और वन प्लस वन का वैल्यू भी वन होता है। तो option number four is the correct answer, very very important. Then देखो next question, resistivity of earth increases sharply when moisture fall below. देखो जो अर्थिंग सिस्टम होता है, अर्थिंग को हम क्यों यूज कर, क्यों यूज करते हैं? क्योंकि इसका रेजिस्टेंस बहुत कम रहता है। जब किसी भी सर्किट में क्या होता है, फॉल्ट होता है, तब क्या होता है ना, उसका करंट बहुत ज़्यादा इंक्रीज होता है। तो इस हाई करंट को किसी भी जो और अदर जो, जो इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट रहता है उसको बिना डेस्ट्र, बिना ख़त्म मीन्स डेस्ट्रॉय, डिस्ट्रक्शन करके, बिना ख़त्म करके वो जो हाई करंट होता है वो इस अर्थिंग के जरिए क्या होता है, अर्थ तक आता है, जिससे क्या होता है ना, ये जो इक्विपमेंट रहता है वो सेफ्टी रहता है। लेकिन इसका ये जो अर्थिंग होता है इसका अगर रेजिस्टेंस का वैल्यू ज़्यादा होगा तो ये करंट आसानी से अर्थ तक, धरती तक, मिट्टी को, मिट्टी के पास नहीं होगा, जिससे ये जो इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट होता है ये डैमेज हो सकता है। तो इसी डैमेज से बचने के लिए हम क्या करते हैं, जो अर्थिंग करते हैं उसका रेजिस्टेंस कम होना चाहिए। तो क्वेश्चन में क्या है, जो अर्थिंग है उसका रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस, रेजिस्टिविटी का वैल्यू कब शार्पली इंक्रीज होगा, मीन्स जो अर्थिंग होता है वो उसका रेजिस्टेंस अगर वैल्यू अगर इंक्रीज होगा तो क्या होगा ना, करंट आसानी से नहीं फ्लो होगा, ज़मीन तक नहीं आएगा। तो इसीलिए जो मॉइस्चर लेवल होता है कितने, कितने से ज़्यादा होना चाहिए, अगर उससे कम होगा तो ऑटोमेटिकली रेजिस्टिविटी इंक्रीज होगा। तो इसका आंसर होगा अगर किसी भी अर्थिंग में जो मॉइस्चर मीन्स पानी का जो मिक्सचर होता है, मॉइस्चर होता है, अगर वो उसका लेवल ट्वेंटी परसेंट से कम होता है, ऑप्शन नंबर थ्री, अर्थिंग में मॉइस्चर का लेवल ट्वेंटी परसेंट से अगर कम होता है तब क्या होता है ना, उसका रेजिस्टिविटी शार्पली बहुत जल्दी क्या होता है ना, रेजिस्टिविटी इंक्रीज होता है, जो नहीं होना चाहिए। तो option number three is the correct answer. Then देखो next question, which loss will increase rapidly as compare to other when the number of magnetic reversal increase. देखो इनमें से कौन सा लॉस जब मैग्नेटिक रिवर्सल ज़्यादा होता है किसी भी मटेरियल, मैग्नेटिक मटेरियल में, तो इनमें से कौन सा लॉस ज़्यादा इंक्रीज होता है। तो देखो एक होता है हमारा हिस्टेरिसिस लॉस, दूसरा होता है हमारा ईडी करंट लॉस। जो हिस्टेरिसिस लॉस होता है वो फ्रीक्वेंसी के साथ 1.6 रेशियो में रहता है, और जो ईडी करंट लॉस होता है वो फ्रीक्वेंसी के साथ स्क्वायर के स्क्वायर के रिलेशन में रहता है। तो इसीलिए ये फ्रीक्वेंसी के साथ स्क्वायर में रहता है, तो इसीलिए जब मैग्नेटिक रिवर्सल होगा मीन्स फ्रीक्वेंसी भी ज़्यादा होगा तो अब क्या होगा ना ईडी करंट लॉस का वैल्यू सबसे ज़्यादा होगा। Option number four is the correct answer. Then देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, the type of atomic bonding most common in semiconductor. देखो सेमीकंडक्टर में कौन सा टाइप ऑफ बॉन्डिंग ही होता है, मेटालिक बॉन्डिंग या आयोनिक बॉन्डिंग या कोवैलेंट बॉन्डिंग या केमिकल बॉन्डिंग। तो इसका आंसर होगा जो सेमीकंडक्टर होता है उसमें हमारा कोवैलेंट बॉन्डिंग रहता है। तो option number three is the correct answer, very very important. Then देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है in case of logic capacitor its series equivalent resistance value will be क्या होगा। देखो जो लॉजिक कैपेसिटर होता है उसको हम सीरीज में अगर कनेक्शन करेंगे तो उसका रेजिस्टेंस का वैल्यू बहुत कम रहेगा या नेग्लिजिबल मीन्स जीरो के पास पास रहेगा या बहुत कम रहेगा या कम रहेगा या लार्ज रहेगा। तो इसका आंसर होगा जब हम लॉजिक कैपेसिटर को आपस में सीरीज में कनेक्शन करेंगे तो उसका टोटल रेजिस्टेंस का वैल्यू ज़्यादा रहेगा। Option number four is the correct answer, very very important question. और आज के लिए इतना ही, थैंक्स फॉर वॉचिंग। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।